अगर आप मेडिसिन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को knowledge 4 indian.
आज की वीडियो में हम बात करेंगे Rabekind-DSR Capsule के बारे में। अब इस कैप्सूल के या फिर इस मेडिसिन के क्या फ़ायदे हैं, क्या साइड इफेक्ट है, कैसे लेना है और क्या इसकी प्राइस है, ये सारी जानकारियाँ जो है आज के इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। तो सबसे पहले हम प्राइस से शुरुआत करते हैं। तो देखिए नाइन्टी थ्री रुपीज़ फिफ्टी पैसे में ये आपको दस कैप्सूल मिलती हैं। तो देखिए प्राइस समय के अनुसार बढ़ता रहता है। तो जो आज का प्राइस है वो इधर मैंने आपको बताया है। और ये जो है mankind pharma वालों की है, जो कि काफ़ी अच्छी कंपनी है। अब इस रेबिकाइंड को कहाँ से ख़रीदना है, तो देखिए इसको आप कोई भी लोकल एलोपैथी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हो। और अगर आपको नहीं मिलती है तो आप इसको ऑनलाइन भी खरीद सकते हो, गूगल पर सर्च करके बहुत सारी वेबसाइट इसको सेल करती हैं। अब बात करें कंपोजिशन के बारे में या फिर इसमें क्या-क्या है, तो देखिए इसमें है Domperidone जो कि रहेगा थर्टी एम जी में। इसके अलावा Rabeprazole है जो कि रहेगा ट्वेंटी एम जी में। तो इन दोनों के जो है कॉम्बिनेशन से ये Rabekind-DSR Capsule बनाई गई है। अब बात करें इसके फ़ायदे के बारे में या फिर किन किन कंडीशन में हम इसको ले सकते हैं, तो देखिए मेनली ये बनाई गई है acidity के लिए। अगर आपको acidity होती है, हाइपर acidity होती है, तो उस कंडीशन में इसको लिया जाता है। या फिर बहुत ज़्यादा आपको जैसे कि डकार आती है या फिर peptic ulcer, gerd की भी प्रॉब्लम है आपको, उसमें ले सकते हैं। अब देखिए जैसे कि acidity होती है तो उसमें पेट में जलन होता है, इसके अलावा सीने में जलन भी होती है, तो उस कंडीशन में डॉक्टर इसको देते हैं। इसके अलावा देखिए कई बार उल्टी होती है तो उल्टी में भी इसको चलाया जाता है, या फिर जिनका गॉल ब्लेडर का ऑपरेशन हुआ है तो उनको भी कुछ दिनों तक इस Rabekind-DSR Capsule को दिया जाता है। अब देखिए इसके अलावा अगर आपको acidity टाइप से प्रॉब्लम होगी तो आपको इंडाइजेशन होगा, खाना सही तरीके से नहीं पचेगा, आपको कंफर्टेबल नहीं लगेगा, पेट में अजीब सा लगेगा, तो इस टाइप से प्रॉब्लम होती है acidity में। तो ये इसके मेन फ़ायदे थे जिनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब हम बात करते हैं डोज के बारे में, कैसे लेना होता है। तो देखिए जनरली इसको जो है एक टेबलेट लेना होता है एक दिन में एक बार, लेकिन ज़्यादा प्रॉब्लम है तो एक दिन में दो बार तक हम इसको ले सकते हैं। तो इसको कुछ भी खाने के बाद पहले लेना है, जैसे कि आप सुबह जो है नाश्ते के पहले इसको ले लीजिए, करीब आ, कम से कम इसको बीस से तीस मिनट पहले लेना है कुछ भी खाने के। इसके अलावा अगर आप रात में जैसे खाना खाते हैं तो उसके जो है पहले ले लीजिए। तो इस प्रकार से इसको लेना होता है और सिंपल पानी के साथ लेना होता है। और अधिक जानकारी के लिए जो है आप डॉक्टर से सलाह करें तो बेहतर रहेगा। अब मेल फीमेल कोई भी इसको ले सकते हैं, लेकिन बच्चों के लिए मेडिसिन या ये कैप्सूल नहीं है। इसके अलावा प्रेगनेंसी में भी लेडीज़ को लेना है तो डॉक्टर की सलाह से ही लेना है।
अब इसको कब तक लेना होता है तो ये तो डिपेंड करेगा आपकी बीमारी पर, आपकी प्रॉब्लम पर। तो आप इसको पंद्रह दिन तक लेकर देख सकते हो, पंद्रह दिन से ज़्यादा ना लें। लंबे समय तक जो है कोई भी मेडिसिन बिना डॉक्टर की सलाह से ना लें, क्योंकि ये भी डिपेंड करता है आपकी क्या बीमारी है, क्या प्रॉब्लम है, तो उस पर किसी भी मेडिसिन के डोज डिसाइड होते हैं, इसको कितना लेना है, इसको कब तक लेना है। आप साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात करें तो साइड इफ़ेक्ट में आपको हेडेक हो सकता है, थोड़ा सा कमजोरी ऐसा फील हो सकता है, मुंह सूख सकता है। इसके अलावा अगर आपकी देखिए हड्डियां कमज़ोर हैं, हड्डियों से जुड़ी कोई समस्या है या फिर कैल्शियम की कमी है, तो उस कंडीशन में इसको लेने से पहले डॉक्टर से सलाह कर लें। या फिर आपको कैल्शियम की कमी रहती है, आपकी हड्डियाँ कमज़ोर हैं, तो उस कंडीशन में इसको लंबे समय तक नहीं दिया जाता है, या फिर साथ में कैल्शियम की मेडिसिन भी दी जाती है। अब इसके अलावा कोई दूसरी मेडिसिन ले सकते हैं नहीं इसके साथ, तो देखिए इस टाइप से मेडिसिन नहीं होना चाहिए, कोई भी एसिलॉक वगैरह या इस टाइप से मेडिसिन नहीं होना चाहिए। बाकी कोई दूसरी मेडिसिन आपकी चल रही है तो वो ले सकते हैं, या फिर अधिक जानकारी के लिए जो है आप डॉक्टर से सलाह ले सकते हैं। अब फ़ायदा कब तक देखने को मिलेगा अगर आप ये रेबीकाइंड कैप्सूल लेना चालू करते हो तो? तो देखिए ये भी डिपेंड करता है कि आपको कितनी समस्या है। हालांकि आपको एक से तीन दिन में ही इसका फ़र्क नज़र आने लगेगा या फ़ायदा मिलने लगेगा, और हर किसी पर रिजल्ट अलग-अलग आता है, सभी को एक जैसा फ़ायदा नहीं मिलता है। अब इधर मैं कुछ एडवाइस भी दूंगा अगर आप ये कैप्सूल या मेडिसिन लेते हो तो, जैसे कि अल्कोहल नहीं लेना है, स्मोकिंग नहीं करना है, इसके अलावा जंक फूड, ऑयली, मीठा, मैदे से बनी चीज़ें, मसाले वाला खाना, बाहर का खाना पीना, ये सब बंद करना पड़ेगा। इसके अलावा आप हेल्दी डाइट लीजिए, एक हेल्दी लाइफ स्टाइल रखिए अपनी। वज़न ज़्यादा है तो उसको कम करिए, एक्सरसाइज करिए। आप एक्सरसाइज के लिए टाइम नहीं मिलता है तो वॉकिंग वगैरह भी आप कर सकते हो। तो ये मेरी आप एडवाइस फॉलो करिए और साथ में इस मेडिसिन को लीजिए तो आपको अच्छा और जल्दी रिजल्ट मिलेगा। तो इधर मेरा वीडियो खत्म होता है, और अगर आपको इस टाइप से और वीडियो देखना है हेल्थ और मेडिसिन से रिलेटेड, जो कि मैं डेली बनाते रहता हूँ, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक आप बने रहिए और देखते रहिए आपके अपने चैनल में knowledge 4 indian.